रामजी मालोजी सकपाल और भीमाबाई रामजी सकपाल के घर 14 अप्रैल 1891 को एक हीरो का जन्म हुआ। वैसे तो एक bahujan परिवार में जन्म के कारण समाज के इस हीरो को बचपन से ही अपमान का सामना करना पड़ा, लेकिन बात यहीं आकर अटक जाती है कि जिसके जीवन में जितना बड़ा अपमान और कष्ट होता है उतना ही बड़ा उसका नाम होता है। अगर आपको समझ नहीं आया तो हम बात कर रहे हैं बाबा साहेब bhimrao ambedkar की। दलित समाज एक तरीके के ऐतिहासिक उत्पीड़न का शिकार है। इसी तरह अंबेडकर भी एक दलित परिवार में पैदा होने के कारण शुरू से ही ऐसे अत्याचारों को सहते रहे हैं। प्राचीन भारत में दलित समाज पर हुए अत्याचार की लिस्ट तो बहुत लंबी है। हाल ये था कि उनकी परछाई से भी लोग दूर रहने की कोशिश करते थे। ऐसे माहौल में लोग दलितों को फिल्म देखने की अनुमति कहाँ ही देते। पर आज के समय में बाबा साहेब का कद इतना बड़ा हो गया कि उनके ऊपर कितनी ही फिल्में बन गई उतनी भी कम है। आजकल तो Hollywood की भी नजरें अंबेडकर की जीवनी पे टिकी हुई हैं। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रीटा और आप देख रहे हैं BheemSena। मैं समझ सकती हूं कि इंट्रोडक्शन से आपको नहीं समझ आया होगा कि आज का टॉपिक किस मुद्दे पर है। दरअसल Bollywood ने बहुत सारी फिल्में बनाई, लेकिन एंटरटेनमेंट, थ्रिलर, पॉलिटिक्स इनको छोड़कर इनकी फिल्में कभी भी सामाजिकता पे नहीं बनती हुई दिखती हैं। हाँ, साउथ की अगर आप फिल्में देख लें तो आपको बहुत सारी ऐसी फिल्में मिल जाएंगी जहां पर सामाजिक उत्पीड़न को दिखाया जाएगा, पब्लिक की परेशानी को दिखाया जाएगा, लेकिन Bollywood इन चीज़ों से बहुत दूर है अभी तक। आज का मुद्दा इस बात पर है कि अब Hollywood की नज़रें बाबा साहेब bhimrao ambedkar पर पड़ चुकी हैं। यानी कि Bollywood तो कहीं तक दिखता ही नहीं है दूर दूर तक। बाबा साहेब भले ही भारत के हों, भले ही उन्होंने भारत में जन्म लिया हो, लेकिन Bollywood इंडस्ट्री ने अभी तक बाबा साहेब bhimrao ambedkar पर एक भी फिल्म नहीं बनाई है। लेकिन Hollywood इंडस्ट्री अब बाबा साहेब bhimrao ambedkar पर फिल्म बनाने वाली है। हाल ही में सोशल मीडिया पर एक खबर बहुत तेजी से वायरल हुई है। खबर ये कि नेटफ्लिक्स बाबा साहेब पर एक इंडिपेंडेंट फिल्म या फिर कह लें कि वेब सीरीज बनाने वाली है। भारतीय संविधान निर्माता पर अभी तक Hollywood की कोई फिल्म नहीं बनी है। वर्ल्ड वाइड फॉलोअर्स होने के बाद अब नेटफ्लिक्स जैसे प्लेटफॉर्म को अंबेडकर की महानता के एहसास हो चुका है। इस बात का दावा करते हुए casting company round table India का कहना है कि एक विदेश कास्टिंग कंपनी ने उन्हें डॉक्टर बाबा साहेब bhimrao ambedkar की भूमिका निभाने के लिए अभिनेता की तलाश में कांटेक्ट किया था। इससे इस बात की पुष्टि हो जाती है कि जंगल में कहीं तो आग लगी है जिस कारण धुआं उठा है। अभी तक मिले इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग बाबा साहेब के ऊपर बनने वाली इस फिल्म का निर्देशन अफ्रीकी अमेरिकी निर्देशक एवा डुवर्ने करेंगी। एवा इस फिल्म में एक्टिंग के लिए अंबेडकरवादी अभिनेताओं पर ज़्यादा जोर दे रही हैं। इसी सिलसिले में इस फिल्म के निर्देशक ने एक पोस्टर भी जारी किया है, जिसमें उन्होंने ये साफ किया है कि अंबेडकर समुदाय के लोगों को यानी कि बहुजनों को एक्टिंग करने के लिए बढ़ावा दिया जाएगा। एवा ने पहले भी मार्टिन लूथर किंग पर सेल्मा जैसी फिल्में बना चुकी हैं। इसके बारे में ये भी कहा जाता है कि एवा पहली अफ्रीकी अमेरिकी महिला निर्देशक हैं। मार्टिन लूथर पर फिल्म बनाने के बाद अब एवा एक किताब caste the origin of our discontent को लेकर बाबा साहेब के ऊपर फिल्म बनाने की तैयारी में है। ये किताब इसाबेल विल्कर्सन ने जाति की समस्या पर लिखी है और पूरी दुनिया में इस किताब की सराहना होती है। वैसे तो बाबा साहेब पर अनेकों फिल्में बनी हैं, जैसे कि डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर 2000, a journey of Samyak Buddha इत्यादि इत्यादि। इसके बाद बाबा साहेब के जीवन पे बहुत सारी क्षेत्रीय भाषाओं में फिल्में बनी, लेकिन अभी तक Bollywood द्वारा कोई भी हिंदी फिल्म नहीं बनी है। हाँ, पर इन क्षेत्रीय फिल्मों को हिंदी भाषा में डब जरूर किया गया है। अब ये भारतीय समाज के लिए एक सीख ही है कि कैसे वो जिस इंसान को अछूत मानते थे उसी पे आज नेटफ्लिक्स जैसा मूवी प्लेटफॉर्म नज़र गड़ाए बैठा है, जबकि Bollywood के लिए तो ये एक सोचने का विषय भी नहीं है अभी तक कि अभी वो अंबेडकर जैसे इतने महान इंसान पर कोई फिल्म बना सकते हैं। हालांकि थोड़ी शर्म ज़रूर Bollywood को आनी चाहिए और उन्हें भी Hollywood इंडस्ट्री और बहुत सारी ऐसी इंडस्ट्रीज़ जैसे कि साउथ इंडस्ट्रीज, तमिल इंडस्ट्रीज, इनसे कुछ ना कुछ सीख ज़रूर लेनी चाहिए कि सामाजिक मुद्दों को उठाना वाकई ज़रूरी है। अब पब्लिक को एंटरटेनमेंट, थ्रिलर, पॉलिटिक्स से अलावा सोशल मुद्दे जो हैं उन पर मूवीज़ देखना, वो कंटेंट देखना ज़्यादा पसंद है। आपको ये वीडियो कैसा लगा और आप क्या सोचते हैं, नेटफ्लिक्स अगर बाबा साहेब पर मूवी बनाए तो उसमें मेन लीड रोल जो है वो कौन प्ले करे? हमें comment सेक्शन पे comment करके ज़रूर बताइएगा। बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।